प्यारे बच्चों सूप्रबाद आज हम पढ़ेंगे कविता केदी और कोखिला जो किसकी द्वारा रचित है माखनलाल चतुरवेदी के द्वारा रचित है सबसे पहले हम पढ़ेंगे माखनलाल चतुरवेदी का जीवन परीचे यानि इनका जन्म 1889 में मध्य प्रदेश के होशंगाबा जिले के बाबई नामक गाउं में हुआ था सोला वर्ष की अवस्था में क्या बन गए थे शिक्षक बन गए थे लेकिन इन्होंने शिक्षक का यानि अध्यापन का कार्य छोड़कर प्रभा नामक पत्रिका का संपाधन किया इसके साथ ही इन्होंने कर्मवीर और प्रताप नामक पत्रिकाओं का भी संपाधन किया बाखन लाल चतुरवेदी की जो रसना है वो देश भक्ती की भावनाओं से क्या है युक्त है यानि उनमें देश भक्ती की भावना मिलती है उनमें स्वतंतरता की चेतना के साथ सात्याग और बलिदान की भावना भी इनकी रचनाओं में मिलती है हिम किरेटनी साहित्य देवता हिम तरंगनी वेणू लोग गुंजे धरा इनकी क्या है प्रमुख क्रतियां है और इने एक भारतिय आत्मा की संग्या से अभिहीत किया गया है ये था इनका जीवन परीचे अब है पाट परीचे जो कवीता है केदी और कोकिला इसमें क्या है भारतिय स्वाधुनता सैनानियों को क्या कर दिया गया है अंग्रेजों ने जेल में बंद कर दिया गया है उनके साथ जो दुर्वेवार किया जा रहा है उन्हें जो यादना या दुख दी जा रहा है उनका लाती हो संदेश किसका कोकिला बोलो तोयानी की क्या है जो सोतंतरता चैनानी है जो कभी हो कहां केद है जेल में केद है तभी रात्रे में क्या होती है जेल के उपर कौन मंडराने रखती है कोयल मंडराने लगती है और बोल कूकने लगती है क्या गाने लगती है क्या गाती हो क्यों रह जाती है तो जो कहते हैं कि तुम जेल के उपर रहकर इतनी रात में क्या गा रही हो रहकर क्या तुम गाती रहती हो क्या परेशानी है क्या लाती हो संदेश किसी का क्या तुम हम स्वाधिनता सैनानियों के लिए किसी का क्या लाई ह तो संदेश लेकर आई वो तो कोयल बोलो काली उची दीवारों के घेरे में डाकू चोरों बटमारों के डेरे में जीने को देते नहीं पेट बर खाना मरने भी देते नहीं तडप रह जाना जीवन भर अब दिन रात कड़ा पहरा है शाशन है या तमका प्रभाव गहरा है इमकर निराश कर चला रात भी काली इस समय काली माई जगी क्यों आली यानि कभी जो है वो कोयल से कह रहे हैं कि जो अंग्रे हम क्या जो वो स्वैम और जो देश भक्ते जो सतंतरता से नानी है क्या है एक जेल में बंद है कहते हैं कि हमें क्या है कोयल को बताते हैं कि जेल की काली काली दीवारों में चारों तरफ क्या है बड़ दीवारे हैं उची उची दीवारे हैं और उनको जो सतंतरता से नानी उनको किसके साथ जेल में रखा हुआ है डाकू चोरो और बटमारों के साथ वो जेल में रह रहे हैं जीने को देते नहीं पेट बर खाना नहीं उन्हें जीने के लिए क्या पेट बर भोजन भी नहीं मिलता है मरने भी नहीं देते तड़प रह जाना और क्या है ना वो जीने देते हैं और ना ही मरने देते हैं बस क्या है तड़पते ही रहते हैं जीवन पर अब दिन रात कड़ा पहरा है और उन पर दिन रात जो सुतंत्रता सैनानी है उन पर क्या है दिन रात अंग्रेजी सैनिकों का क जो प्रभाव है वो किसके समाने तम का प्रभाव तम यानि अंदकार ये गहरे अंदकार के समान क्या है इसका प्रभाव है हिमकर निराश चला चंद्रमा भी क्या है निराश करके चला गया चली रात काली भी और काली रात भी क्या है चली गई है काली रात भी चुकी है चल र क्या गीद गा रही है क्या संदेश दे रही है क्या कहना चाती है क्या है इस पस्ट बोलो क्यों हूख पड़ी वेदना बोज वाली सी कोकिला बोलो तो क्या लूटा यानि कहते हैं हूँ क्या नी बोलना जब कोयल जेल के उपर मंडराती है और बोलती है तो कहते हैं कि तेरा को कोयल से कहते हैं कि वेदना वर यानि दुख परे स्वर में क्यों बोल रही हो को कि ला बोलो यानि क्या है कोयल बोलो क्या किसी ने तुम्हारा कुछ लूट लिया है म्रदुल भेवव सी रखवाली तुम क्या इस म्रदुल भेवव की रखवाली करने वाली हो तुम्हारा किसी ने क्या कोई खजाना लूट लिया जो तुम्हारा स्वर में क्या एक वेदना यानि दुख सुनाई पढ़ रहा है तो कोयल से कहते हैं कि है कोयल तुम इसपस्ट भ तुम पागल हो गई हो अर्द रात्री को चीखी तुम आधी रात में क्या कर रही हो दावानल की जौनाइं को किला बोल ते ऑभानल में लगने वाली आंगी तुमिने लगते देख ली है और तुम इतनी आदी रात को क्या कर रही और चीख रही और जाती हो तुम इस पस्ट बोलो कर लाए